असलामेकूम वेलकम टू माई यूट्यूब चनल स्पाइसी एनियन विज आईशा आज हमारे कीजम्हें बन रही है रवायती पंचामी कड़ी पकोड़ा जो बच्चे और बड़े बहुत ही शौक से खाते हैं इसे आज हम तरह डिफरेंट करेंगे हम इसे जीरा और प्यास का सब्सक्राइब करेंगे तो पहले हम बनाएंगे कड़ी तो पड़ी बनाने के लिए इसके लिए सबसे पहले एक लीटर हमने पानी लिया है बारते सबस मिर्चली तीन को चौप कर लिया है क्रूटे बसपून अद्रों को लहसन का पेस्ट है 200 ग्राम हमरे पास बेसन है एक तो देहीं है यह को कमने थुड़ा सबस सब्सक्राइब कर लिया है अब हम बेसन को और पाणी को ग्रैंड करेंगे इसक लिए कmnए बेसन में पानी डाल लिए entsprechend लिया हम एक ब्लेंगे इसके सबसमीर्च को और आब मेंन्य दूना बिलञड़ुट कर लिया 2डब स्पुन पालियों, 4-5 को सबस दाला हमें दही बसले में, नडाला है इसे बेख् Dude शुम्ट काली खूं से लाएं, 10 यहायँ टाले में मीडियम खॉंट औरसा भशेक जर्बक सीवा दाले है अब अदरक रहसन का पेस्ट और साथ में डालेंगे एक मीडियम साइस का टोमाटर हमने डालेंगे तो हम इसके अदर डालेंगे राफ टी स्पॉन हल्दी जो कडिये वह उबलेंगे नहीं मिक्स करते हैं अब अब आम इसे 40 मिनटस तक मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाएंगे क्योंके कड़ी को अगर ज्यादा पकाएंगे तो तभी इसका टेक्स्टर और टेस्ट वह अच्छी तरह से डिवैल्प होगा तो 40 मिनटस बाद मैं आपक करी को पका यह घाड़ी अना सुरू हो गी यह अवां टो टेबल स्पोन कों अभी मिक्स करेंगे और साथ ही इस इसे पर वां टे बल स्थोन नमक डालेंगे रिचे अची तरह से fellowship कर देंगे मीडियाम लेम अची कर देंगे तो पॉड़े बनाने के लिए पालक लिए अलू है जब अलू है रहा है और जोर तो फूड़े मैधा चाहिए ए पालक लिए क्वाइज है अपने विद्ध रिखने होई इक बोलेंगे के लिए भी में तूड़े मिकसिंग बोल ते गालेंगे 1 tsp कुटीव वी लाल मिर्स पाउडर 1 tsp नमक 1 tsp नमक यह सकते हैं 1 tsp मेथी दाना पहुत जाए है कोडों का बहुत अच्छा अच्छा है गां भीक्ताओं इसमेशाब्जच करकें भीक्ताओं जनाब्जच करकें लाएं दालेंगे दो टेबल स्पॉन मेधा और बाइण बहुत अच्छी होगी और अब जाने दालेंगे 200 ग्राम वेशन अब हम इसे पाने की हाजब से चाहिए थे मिक्स कर लाएंगे थोड़ा पाने डाल जाएंगे ते अचली नहीं से स्धुचल का अचली doesn तर्दें जाएंगे natuurlijk अब लीए चली दालें के ते भीहं अची तरह से मिक्स कर लेंगे तो ते पोड़ों की सुमान हमारा तियार है अब हम एक पैन को चाल करिसे उग्यूज इतनी कॉंटिटी में डा रही हूं अब इतनी मर्जी से साइज से आवो काम तोटा ही बढ़ा कर सकते हैं अब इसमें इसमें डाल देंगे मीडियम लोफ लेंपे हम पकोड़ों को पकाएंगे वर नहीं अंदर से कच्छी रह जाएंगे इसमें डाल देंगे एक तरफ हमारे पकोड़े प्राई हो रहे हैं और दुसी तरफ हमारी लोफ लेंपे कड़ी जो है वह पकरी है कड़ी को हम जदा गाड़ा नहीं करेंगे वनाए जो पकोड़े हैं यह कड़ी अब्सॉर्ब नहीं कर पाएंगे तो एक तरफ से पकोड़े हमारे प्राई हो चुके थे मैंने इनको टर्ण कर दिया अब हम गर जब में पकोड़ों को डालेंगे कड़ी के अंदर हम इसके पकोड़े डालेंगे दौ तरफ से कड़ी आए और आपकिकर नांँ ना नो में आ पकोड़े लीए कड़ी को दिखा लिया लेंगे और मिक्स करेंगे तब तक तक हम अपना आपना तरक कर लेते हैं यसे प्यास के देने प्यासं को एक मे अगर्जा एक पैन में मिडराइब प्यास भलाब को बिचान्त को हम गोर्डम ब्राउण रई शेमके यह करना मेरें, लिलिकेशाय अब हमो चर्लेक्शाय को चरज सित – ठाद नावी है प्यास जोंड करेंगे तो में बड़न नगया है अब झाल लगिए अभी जामने इसके अंदर 1 टीस्पून मेची दार डालें फीजाना डालें वां-टीस्पून कलवंची जिसे भी हम साथी करके डालेंगे अच्छी देना प्यास के साथ 1 टीस्पून साबस जीरा बहुत डि कि जानिया न शब्राव, लीफ़ जाँ दिए टर बाफ के शाम न गदेगे समय मेख सब्सक्राइगे, त्रिकब दोड़ने, मेखने समय दालें, भाकिया जालें व्याटस मेखने के लिए जालने जाने के लिए, इसा डिशॉप करेंगे, जार है हमारे कडी पुक आफुकॉरा जिसे हमने जीरे से और व्यान से तड़का लगा है इसका टेस्ट भी बहुत ही मज़क होगा तो हम इसके पर थोड़े से सबस मिचे डाल देते हैं और थोड़े सबस मिचे डाल देते हैं तो अगर आपको में यह रेसिपी पसंद रही है तो इसे जरूर ट्राय करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलें अला हाफिज